कि नमस्कार दोस्तों कि मैट सेंट रिसनिंग में आपका स्वागत है कि मेरा सेंट टूरियर है इसमें हम आपको आज बताएंगे कि दो नम्मरों का इंटू कैसे करते हैं इसी विए में सपूस कि दिया हमें सेविंग इंटू सेविंग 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 का इंटू करना है तो जो नॉर्मल यह मैट यूज करते हैं उसमें बहुत डिफिगल्ट होता है या मैं पूरी टेवल याद करने पड़ती है तो मैं आपको अगले टूरियर में टेवल भी बताऊंगा कि टेवल में कैसे याद यह इसको बताते हैं इसके लिए बस एकी फॉर्मुला यात करना पड़ते है यह नॉर्मली करें तो तीन लाइन यात करने पड़ते हैं बसे फर्स्ट लाइन सेकेंड थर्ड तो इनका यूसे करते हैं यह बतातों अब सेवेन थरी सेवेन सेवेन का इन्टू करना है मैं फर्स्ट लाइन का यूसे करेंगे सेवेन इन्टू थरी ट्वंटीवन का वन लेलिया टू जो है यह कैरी है अब सेकेंड लाइन का यूसे करते हैं 7 इन्टू 3 7 इन्टू 3 करेंगे मारें 21 7 इन्टू 7 49 इनका वैड करते हैं 0 2 4 6 प्लेस 7 1 7 प्लस 2 72 का 2 यहां लेंगे इसवार फिर 7 केरी आ गया अब लाश्ट लाइन यूज़ करेंगे 7 इंटू 7 49 प्लस 7 एक केरी वाला इसको एड़ कर देंगे 56 46 हैं हैं यह हमारा आंशर हो गया हик को बसंच न तीन ल यो के मदद से आंशर हो गया दूसरी मैटड़ जो हुम अदर सेम है ये लेकिन हम तीन नमठों के लिए आधर करना हो तो क्यक् honest के लिए तो हम ऐसे भी कर कर सकते हैं बारियाती तीन नमरों के तीन के लिए कैसे है इसके लिए हमें बस सिंगल इंटू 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 प्लस क्रॉस ज्यादा को श्याद नहीं रखना है फिर इंटू और फिरेट लाइन हमें इसको याद रखना है बसकाता है चलिए हम एक्जामपल लेते हैं एक्जामपल में ले लेते हैं कि वन टू थ्री इंटू फोर फाइव शिक्स ठीक है इसी मेथाड़ से करते हैं वन टू थ्री फोर फाइव शिक्स इंटू अब इंटू करने के लिए पहले हम यहाद से स्टार्ट करेंगे इसको अप्लाए करें इसको अप्लाए कि है 3 इंटू 6 18 18 में से 8 को यहाँ लिख दिया यह जो 1 है कैरी होगया 1 कैरी होने के बाद बापर सब सिक्टन वाला यूज़ करेंगे 2 इंटू 6 3 इंटू 5 अपसमें एट कर देंगे तो 2 x 6 12 plus 5 x 3 15 equal to 27 plus 1 28 28 रहेगा उसका 8 हमने यहां ले लिया यो 2 रहेगा उसको केरी में निकाल लिया अगली मेथाड यूस करेंगे 1 x 6 6 4 x 3 12 5 x 2 10 equal to 18 plus 10 28 यहां बापस ले लिया और 8 अगर हमें यहां बापस लेने के अलावा हमें जो 2 कह रही है उसको भी add कर दिया तो यहां पर आ गया 1 x 5 5 plus 4 x 2 8 equal to 13 plus 3 1 6 1 6 मैं से 1 है उसको केरी लिया और 6 यहां पूट कर दिया लास्ट लाइन वन इंटू 4 प्लेस वन इंटू 4 4 plus 1 5 यह हमारा अंसर हो गया है यह बहुत easy way है अगर इसके practice की जाए तो क्योंकि हमें जो time रहता है और हमारे जो exam रहते हैं SST अगर हमें calculator या कोई भी gadget use नहीं कर पाते हैं तो हमें कुछ सेब करना पड़ते हैं इस में SST में तो हमें काफी अच्छी method चाहे पड़ते हैं इसके लिए मैं आपको यह बता हूँ को table कैसे जाद कर सकते हैं बहुत easy way में और सारी method basics से अभी मैं आपको into या plus minus बता रहा हूं यह सब को आता है लेकिन जब हम बहुत बड़े बड़े question करते हैं तब यह भी difficult हो जाता है Thank you for watching